BSP की लोकसभा की लिस्ट जल्द होगी जारी, बहन mayawati ने भाजपा को फसा दिया। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं nationalchaupal. जिस तरीके से तमाम राजनीतिक पार्टियां आने वाले लोकसभा 2024 को ध्यान में रखते हुए अपनी रणनीतियों को पूरी तरीके से साफ कर चुकी है और इतना ही नहीं तो अपने तमाम प्रत्याशियों की लिस्ट लगातार जारी कर रही है। ऐसे में अगर बता दें कि BJP की, तो BJP ने अपनी पहली लिस्ट जारी कर दी है, जहां पर एक सौ पंचानवे प्रत्याशियों के नाम जाहिर कर दिए गए हैं। इसके साथ साथ समाजवादी पार्टी ने भी अपनी लिस्ट जारी कर दी है। तमाम राजनीतिक पार्टियां अब 2024 के लिए पूरी तरीके से कमर कस चुके हैं, लेकिन इंतजार है बहुजन समाज पार्टी का, आखिर बहुजन समाज पार्टी कब अपने प्रत्याशियों की लिस्ट जारी करेगी। तो सूत्रों के हवाले से जो खबरें निकल कर आ रही है उसके मुताबिक हम आपको बता रहे हैं कि आने वाले इस हफ्ते में ही बहुजन समाज पार्टी के जरिए अपने लोकसभा प्रत्याशी की लिस्ट जल्द ही जारी कर दी जाएगी। बहन mayawati के जरिए तमाम तरीके से लगातार उत्तर प्रदेश की बैठक है, इसके साथ साथ तमाम प्रदेशों के माध्यम से तो जो पदाधिकारी मौजूद हो रहे हैं उनकी तरफ से जो बैठकें हो रही है। इतना ही नहीं तो गांव चलो अभियान के अंतर्गत वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा नहीं चलेगा, तमाम तरीके से छोटी छोटी जो कैडर मीटिंग है, मीटिंग है ब-, बहुजन समाज पार्टी के जरिए की जा रही है। इसके आधार पर प्रत्याशियों का जो लगातार चयन किया जा रहा है, इसके मुताबिक बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बहन mayawati इनके पास में तमाम प्रत्याशियों के जो नाम है वो पहुंच चुके हैं। किनको अभी चुनावी मैदान में उतारा जाएगा वो तमाम जो नाम है वो भी पूरी तरीके से अब सुनिश्चित हो चुके हैं। अब वक्त है कि कब आने वाले लोकसभा 2024 के चुनाव को ध्यान में रखते हुए बहुजन समाज पार्टी के जरिए अपने तमाम प्रत्याशियों की जो लिस्ट है वो जल्द ही जारी कर दी जाएगी। कुछ तमाम जो अहम बातें हैं जो कि कहीं ना कहीं अब सुर्खियों में चल रही है, उसके साथ में आपको बताना चाहूंगा कि जिस तरीके से जो लिस्ट जारी करने के पीछे का जो कहने की देरी का है या फिर जो चयन करने के लिए जो चीजों को कसौटी में खरा उतरने के लिए बहुजन समाज पार्टी पूरी तरीके से रणनीति अपनी साफ कर रही है, ये देखा जा रहा है कि पिछले जो चुनाव हुए, इस पिछले चुनाव में जिन प्रत्याशियों ने अच्छा प्रदर्शन किया है उनको फिर एक बार बहुजन समाज पार्टी टिकट दे सकती है। ये लगातार सूत्रों से ये खबरें निकल कर आ रही है कि पिछले चुनाव में जिन प्रत्याशियों का जो, अ, प्रदर्शन अच्छा रहा, जिन्होंने अच्छे वोट लेकर आए हैं, जिन्होंने अच्छा अपने क्षेत्र के अंदर में काम करके दिखाया है, ऐसे लोगों को फिर एक बार टिकट देने का काम बहुजन समाज पार्टी के जरिए किया जा सकता है। लेकिन इसके पीछे के कुछ कारण है, उसके साथ में भी आपको वो आखिर में आपको जरूर सुनिश्चित करूंगा कि आखिर बहुजन समाज पार्टी के टिकट देने के पीछे की क्या रणनीतियां होती है और कैसे प्रत्याशी बहुजन समाज पार्टी तमाम चुनाव में बनाती है। इसके साथ साथ ऐसे जो प्रत्याशी है जिन्होंने 2 लाख से अधिक वोट लाया था, उनको बहुजन समाज पार्टी सबसे पहले प्राथमिकता देगी और उनको टिकट देने का काम किया जा सकता है। ये भी लगातार सूत्रों के हवाले से बताया, जो खबरें निकल कर आ रही है वो आपके साथ में हम साझा कर रहे हैं। जिस सीट पर जो प्रत्याशी है, जहां पर हो सकता है ऐसी तमाम जो सीटें हैं जहां पर बहुजन समाज पार्टी अपने प्रत्याशियों का सही तरीके से चयन नहीं कर सकती या फिर नहीं कर पा रही है, ऐसे में ये जरूर देखा जाएगा कि वहां पर कोऑर्डिनेटर्स कौन है, किन कोऑर्डिनेटर्स के द्वारा उन तमाम क्षेत्रों में, लोकसभा क्षेत्र में काम किया जा रहा है, तो उन कोऑर्डिनेटर को भी बहुजन समाज पार्टी टिकट दे सकती है, ये भी लगातार बताया जा रहा है। इतना ही नहीं तो अधिकतर जो दावेदारी पेश की जा रही है बहुजन समाज पार्टी के तमाम जो पदाधिकारी है उनके पास में वो नाम पहुंच चुके हैं और इसके साथ साथ जो दावेदारों की जो सूची है, वो दावेदारों की जो सूची है वो भी अब कोऑर्डिनेटर्स के साथ साथ बहन mayawati के पास में भी वो तमाम लिस्ट पहुंच चुकी है। लेकिन यहाँ पर जो सूत्रों के हवाले से खबर निकल कर आ रही है कि ऐसे जो कि प्रत्याशी पिछले चुनाव में अच्छे वोट लेकर आए थे, जिन्होंने अच्छा प्रदर्शन दिखाया था, उनको बहुजन समाज पार्टी फिर एक बार टिकट दे सकती है। लेकिन आपको इस बात को गंभीरता से समझना पड़ेगा कि बहुजन समाज पार्टी हमेशा से ही नए जो उम्मीदवार प्रत्याशी होते हैं उनको ही चुनावी मैदान में उतारती है। जिन्हें बहुजन समाज पार्टी टिकट दे देती है, चाहे फिर वो प्रत्याशी जीते या फिर हारे, प्रत्येक बार ये देखा जाता है कि नए प्रत्याशी को ही बहुजन समाज पार्टी चुनावी मैदान में उतारती है। इसके पीछे का कारण बहुजन समाज पार्टी के तमाम पदाधिकारी लगातार ये बताते हैं कि बहुजन समाज पार्टी लोकतंत्र में विश्वास रखती है और सभी को कहने के जातीय समीकरण के आधार पर मौका मिलना चाहिए, इसीलिए बहुजन समाज पार्टी कोशिश करती है कि प्रत्येक बार नए प्रत्याशी को टिकट दिया जाए। और इसी के आधार पर यह देखा जाता है कि बहुजन समाज पार्टी अपने कैंडिडेट को रिपीट करने का काम नहीं करती। और इसीलिए ये भी कहने की देखा जाता है कि जो प्रत्याशी बहुजन समाज पार्टी से टिकट के बदौलत जीतते हैं और जीतने के बाद में जब अगला चुनाव आता है तो वो प्रत्याशी, वो जो जीते हुए कैंडिडेट है, वो कहने की दूसरी पार्टियों में शामिल होने के लिए अपनी जमीन को तलाशते हैं। लेकिन इसका जो असर है ये बहुजन समाज पार्टी पर नहीं होता, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी के जो कार्यकर्ता है, जो पदाधिकारी है, वो तमाम जो नेता जीत कर निकल आते हैं उनके ऊपर में कहने की ध्यान नहीं देते, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता संगठन पर विश्वास रखता है, न कि सांसद और विधायकों पर। क्योंकि सांसद विधायक ये तो आते जाते रहते हैं, संगठन मजबूत होगा तो ऐसे कई सांसद और विधायक बनाए जाते हैं। और इसीलिए बहुजन समाज पार्टी भी इस बात को बड़े बुलंदी से कहती है कि उनके साथ में जो दलित वोटर है वो हर संभव और असंभव परिस्थिति में उनके साथ में बरकरार रहता है। और ऐसे में ये देखा जाता है कि सांसद विधायक भले ही पार्टी से छोड़कर चले जाए, इसका असर बहुजन समाज पार्टी के वोट बैंक पर नहीं होता। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि सूत्रों के हवाले से जो खबरें निकल कर आ रही है, ये खबरें वास्तविकता के आधार पर कितनी ज्यादा कारगर साबित होती है। बहन mayawati के जरिए अब इसी हफ्ते में ही तमाम वो लिस्ट जारी कर दी जाएगी जो लोकसभा 2024 के बहुजन समाज पार्टी के एकला चलो सिद्धांत के अपने बलबूते पर लड़ने की इस पूरी रणनीति को लेकर चुनावी मैदान में होंगे। इस पूरी की पूरी बातचीत को लेकर बहन mayawati के जरिए जो कुछ आने वाले लोकसभा 2024 को ध्यान में रखते हुए जो निर्णय लिए जाएंगे, इसको लेकर आपकी क्या राय होगी, प्रतिक्रिया क्या है, लिखकर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे National Chaupal के साथ, मिलते नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।